हेलो एवरीवन, तो जैसे कि आपको मालूम है कि आज है फिजिक्स का पेपर और हमारे YouTube channel learn and fun पर आपका केमिस्ट्री और फिजिक्स की ज़बरदस्त तैयारी करवाई गई थी। तो आज हम यहाँ पर आए हैं स्टूडेंट का रिएक्शन लेने कि भाई उनका पेपर किस तरीके का गया और आने वाले जो पेपर है जैसे कि मैथमेटिक्स और बायो, इनमें क्या स्ट्रेटजी होने वाली है, इस पर भी हम बात करेंगे। तो संदीप, आपका पेपर कैसा हुआ?
ठीक था पेपर।
ठीक आया था पेपर। इजी, मॉडरेट, डिफिकल्ट में हम क्या कैटेगरी में डाल सकते हैं इसको?
मॉडरेट में डाल।
मॉडरेट में डाल सकते हैं। और कितना आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि आप कितना स्कोर कर पा रहे हैं इसमें?
फोर्टी से फिफ्टी के बीच।
फोर्टी से फिफ्टी के बीच में। ओके ओके, चलिए। और आपसे जान सकता हूँ आपका नाम?
आ, मेरा नाम है आकाश।
आकाश। तो आकाश, पेपर कैसा हुआ आपका?
पेपर एकदम जहर।
जहर हुआ, क्या बात है, जहर पेपर आया।
बढ़िया।
तो कैसा लग रहा है कि आप कितना स्कोर कर सकते हैं इस पेपर में?
आ जाएंगे सिक्सटी तक।
सिक्सटी तक आ जाएंगे। चलिए, बहुत ही बढ़िया। Okay, all the best. Next paper कौन सा है?
मैथ्स का है इलेवन तारीख को।
ओके, चलिए। नाम क्या है पहले आपका?
हिमांशी।
हिमांशी। और पेपर कैसा हुआ आज आपका?
नॉर्मल था।
नॉर्मल था।
हाँ,
अच्छा, कुछ लोग कह रहे थे डिफिकल्ट है। अगर इजी, डिफिकल्ट और मॉडरेट की बात करें तो पेपर कैसा हुआ?
मॉडरेट था।
मॉडरेट था। अच्छा, कौन सा पोर्शन अगर पूरे पेपर में बात करें तो डिफिकल्ट लग रहा था बाकी कंपैरिजन में?
Three markers.
Three marker question, क्या वो लेंदी ज़्यादा थे?
हाँ, लेंदी थे।
अच्छा, लेंदी की वजह से पेपर मतलब थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगा उन क्वेश्चन करने में।
हाँ, कैलकुलेशंस में बहुत टाइम लग रहा था, न्यूमेरिकल्स वगैरह।
ओके, न्यूमेरिकल्स वगैरह में ज़्यादा टाइम लगा। ओके, और सैंपल पेपर की अगर मैं बात करूँ, जो पहला सैंपल पेपर आया था उसके रिस्पेक्ट में ये पेपर कैसा लगा आपको?
हम्म। उसके रिस्पेक्ट में बहुत सही था मतलब।
मतलब मिलता जुलता कंपैरेटिव। और जो प्रैक्टिस पेपर आया था cbse ने लॉन्च किया था?
हाँ, मतलब कंपैरेटिव। उससे भी कंपैरेटिव था, मतलब मिक्स था सब।
ओके ओके ओके, चलिए। अब नेक्स्ट पेपर कौन सा आपका?
मैथ्स।
मैथ्स का। Okay
Prashant Kumar, I am studying in South Indian School.
okay okay okay. तो सबसे पहले पेपर लेंदी आया था आपका?
हाँ,
पूरा पेपर लेंदी था कि कुछ पोर्शन स्पेसिफिक?
अ, मतलब कंसेप्चुअल इसके क्लियर, किसी कंसेप्ट क्लियर होंगे ना वो जल्दी कर लेगा फिर भी।
अच्छा, जिसके कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए।
हाँ, न्यूमेरिकल थोड़ा हार्ड थे।
अच्छा अच्छा, और जो केस स्टडी वाला पोर्शन था वो कैसा था?
वो इजी था।
वो इजी था।
हाँ, वो थोड़ा इजी था।
चलिए, तो अगर मैं सैंपल पेपर के रिस्पेक्ट में बात करूँ, जो फर्स्ट सैंपल पेपर आया था उससे मिलता जुलता था या उससे डिफिकल्ट था?
तो उससे मॉडरेट था।
उससे मॉडरेट लेवल का था। और जो प्रैक्टिस पेपर आया था cbse का?
उससे मॉडरेट। प्रैक्टिस वाले से तो इजी था।
चलिए, तो आपका नाम क्या है आपका?
ठीक था। यश।
यश। ओके, तो पेपर कैसा आया था? इजी, डिफिकल्ट या मॉडरेट?
बहुत डिफिकल्ट।
बहुत डिफिकल्ट आया था।
हाँ।
कौन सा पोर्शन ज़्यादा डिफिकल्ट लगा आपको, ऑल ओवर पेपर की कुछ special portion?
अ, दो और three markers, two and three markers.
Two two and three marker. अच्छा, अगर हम सैंपल पेपर, जो पहला सैंपल पेपर आया था उसके कंपैरिजन में बात करें तो मुश्किल था, और जो प्रैक्टिस पेपर आया था अच्छा उससे कंपेरेबल था।
हाँ। हाँ। तो मुश्किल था। हाँ। हाँ, उससे थोड़ा कंपैरेबल था। हम्म।
ओके ओके ओके, तो नेक्स्ट पेपर आपका कौन सा है?
मैथ्स।
मैथ्स का है। तो मैथ्स के लिए तैयारी कैसे करनी है?
मैथ्स है भाई।
चलो बढ़िया।
ठीक है।
और आपका नाम क्या है?
संकल्प।
संकल्प। तो संकल्प, आपका पेपर कैसे गया?
गया है बस।
गया है बस।
हाँ।
तो पेपर आपको कैसा लगा? Easy, difficult, moderate?
Hard.
Difficult लगा। Okay, कौन सा पोर्शन ज़्यादा डिफिकल्ट लगा?
Difficult.
जैसे अभी इन्होंने बताया टू एंड थ्री मार्कर, आपके लिए कौन सा portion था?
Section B.
Section number B. Okay, तो क्वेश्चन लेंदी आए थे क्या?
हाँ।
अच्छा, और जो केस स्टडी क्वेश्चन थे, न्यूमेरिकल्स कैसे आए थे?
हार्ड थे।
आए थे।
<laughs> डिफिकल्ट थे, मतलब आउट ऑफ सिलेबस, मतलब कॉन्सेप्ट आपका टेस्ट कर रहे थे वो लोग, लेकिन प्री बोर्ड से हार्ड था।
अरे कोई नहीं, प्री बोर्ड से हार्ड देखा तो पेपर हार्ड था। कौन पूरा पेपर आपको हार्ड लगा कि कुछ पोर्शन था?
कुछ पोर्शन means wave optics type.
जैसे Okay, यानी सेक्शन नंबर बी और सेक्शन नंबर सी, मतलब क्वेश्चन पेपर लेंथी आ गया उनके अकॉर्डिंग अगर बात करें तो ज्यादा लिखना पड़ा।
या हाँ, हम्म,
सैंपल पेपर के रिस्पेक्ट में बात करें तो कैसा?
कुछ नहीं, बहुत रेयर केस में आया था।
ओके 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 चलिए, तो अगर आउट ऑफ आपसे अस्सी कंपैरिजन करेंगे तो कितना आप स्कोर कर रहे हो, कुछ आइडिया ऐसा?
Fifty five
पचपन के आसपास। ओके ओके, नेक्स्ट पेपर कौन सा है आपका?
maths.
Okay okay, all the best.
Thank you.
तो जैसे कि हमने बच्चों से बात करी, उनसे पता चला कि थोड़ा सा पेपर उनको डिफिकल्ट लगा क्योंकि जो सेक्शन नंबर बी और सेक्शन नंबर सी था वो थोड़ा सा लेंदी था, उसके क्वेश्चंस को करने में टाइम ज़्यादा लगा। लेकिन अगर हम बात करें इन कंपैरिजन सैंपल पेपर और जो प्रैक्टिस पेपर आए थे तो हाँ, उससे काफ़ी मिलता जुलता पेपर था। तो that means कि आने वाले जो हमारे पेपर है, जैसे कि मैथ्स का पेपर आपका आने वाला है, उसमें इन चीज़ों को ध्यान में रख करके हमें प्रैक्टिस करनी होगी। तो आज शाम को सात बजे सुपर गेस्ट पेपर आप लोग के लिए लेकर के आ रहा हूं, जिसमें हम डिस्कस करेंगे मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो जुड़ना मत भूलिएगा शाम को सात बजे।